फ्रेंड्स, अभी कुछ दिन पहले मेरा एक अकाउंट यहाँ पे फ्रीज़ कर दिया गया था, साइबर क्राइम कंप्लेंट की तरफ से यहाँ पे हुआ था, ठीक है। और जब मैं यहाँ पे बैंक गया पता करने कि कहाँ से ये चीज़ फ्रीज़ किया गया है, तो पता चला ये जो मेरा अकाउंट फ्रीज़ किया गया ये बंगाल से किया गया, ठीक है। और फ़िलहाल मैं अभी बेंगलोर में हूँ। बंगाल और बेंगलोर दोनों डिफरेंट है, ठीक है। तो ये होता कैसे है, इनसे बचे कैसे हैं, ठीक है, और ये मतलब इसको इससे बचने का तरीका क्या है, तो आज इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे कि इससे हम कैसे बच सकते हैं, ठीक है। तो चैनल पे अगर आप लोग फर्स्ट टाइम विजिट करें तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अर्निंग से रिलेटेड वीडियोस वगैरह आती रहती है, जो भी वीडियोस होती हैं बिल्कुल जेन्युइन होती है और वहाँ से आपको पेमेंट वगैरह मिलता रहता है। टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लेना, बहुत सारे ऐसे एयर ड्रॉप आते हैं जिनकी मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ, सिर्फ टेलीग्राम पे शेयर कर देता हूँ और जो भी इसके आगे की अपडेट्स रहती है वो भी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर करता रहता हूँ। तो टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लेना, बिल्कुल फ्री है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सो, सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, ये जो मेरा अकाउंट फ्रीज़ हुआ ना, ये कैसे फ्रीज़ हुआ, मैंने ऐसा क्या काम किया जो मेरा अकाउंट यहाँ पे साइबर क्राइम वालों ने फ्रीज़ कर दिया। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो, जैसे कि आप सभी को मालूम है, हम लोग अपने यूएसडीटी को सेल करने के लिए क्रिप्टो एक्सचेंज का यूज़ करते थे, जैसे कि बाइनेंस का पी टू पी हो गया, ठीक है, बाईबिट का हो गया, और भी ऐसे बहुत सारे एक्सचेंज है, Huobi का एक्सचेंज हो गया पी टू पी, वहाँ पे आपको रेट बहुत हाई हाई मिलता है, ठीक है, one dollar ninety two I N R पर डॉलर, ठीक है, ऐसे ऐसे रेट आपको मिलता है। अगर आप बाय करने आए तो तब भी आपको बहुत सस्ता पड़ जाता है, अगर सेल करने आते तो अच्छे रेट वहाँ पे आपको मिल जाता है। सेम मैंने भी वही काम यहाँ पे किया था, पी टू पी मैंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ था। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे देखो मैंने इस बंदे को, इस बंदे से, इसकी, इस बंदे की वजह से मेरा जो पेमेंट था वो यहाँ पे होल्ड कर दिया गया था, फ्रीज हो गया था। देखो मैंने इसे बोला प्लीज़ हेल्प कर दो, इसका कोई हेल्प नहीं है sir, contact police and bank, I can't help you in this. यार तो ब्लॉक क्यों हुआ, पूछो बैंक में जाके, साइबर क्राइम कैसे हुआ, पुलिस के पास जाओ। फिर मैंने इससे पूछा ये देखो तुम्हारी ही वजह से हुआ, तुम्हारा मनी इलीगल था। कह रहा अरे भाई, अरे तो भाई पी टू पी में होता है ऐसा, ठीक है, अरे यार थ्री साल से यूज़ कर रहा हूँ कभी नहीं हुआ, मैंने सब बोला, ठीक है। देखो मुझे भी पता था ऐसा होता है, ठीक है, अकाउंट फ्रीज हो जाता है, लेकिन बात वही होती है ना कि जब तक आप कर रहे हैं, जब तक आप बच जा रहे हो तब तक आपका सब तक सब कुछ सही है, आप यूज़ कर रहे हो, यूज़ करो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब आपका एक बार भी अकाउंट फ्रीज होता है तो आपको यहाँ पे टेंशन होने लग जाती है। तो ये तो हो गया, यहाँ पे अगर आप पी टू पी यूज़ करते हो तो आपका अकाउंट फ्रीज हो सकता है, वो चीज़ मैंने आपको बताया। अब मैं आपको बताता हूँ ये होता कैसे, यहाँ पे कैसे आपके ऊपर कंप्लेंट या कैसे साइबर क्राइम आपके बैंक को फ्रीज़ कर देता है, किस बेस पे करता है, तो वो चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। एग्जाम्पल ले लीजिए, किसी के पास कोई पैसा आया, ठीक है, बीस हज़ार दस हज़ार आया, ठीक है, अब उसने उस पैसे को आगे ट्रांसफ़र कर दिया, ठीक है, आगे ट्रांसफ़र कर दिया। अब जिसने उसके अकाउंट में पैसा भेजा था उसने उसके ऊपर कंप्लेंट कर दिया कि आपके बैंक में मेरा पैसा गलती से चला गया था या आप या आपने खुद उससे मंगवाया था या कुछ भी हो, ठीक है, तो उसने कंप्लेंट कर दिया, ठीक है, फ्रॉड में, तो आपका अकाउंट फ्रीज होता है। फिर होता क्या है, जब जब जहाँ जहाँ आप जो पैसा भेजोगे उन सबका अकाउंट लाइव से फ्रीज होता रहेगा। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। सो, जैसे कि मेरे साथ किसी ने स्कैम भी किया था, पैसा लेके मुझे उसने वापस नहीं किया था, तो मैंने क्या किया, उसके ऊपर कंप्लेंट कर दिया। कंप्लेंट करने के बाद मेरा यहाँ पे जो कंप्लेंट था रजिस्टर हो गया। जो भी यहाँ पे एक्नॉलेज नंबर था ये आपको यहाँ पे मिल जाता है, ये सॉरी कंप्लेंट नंबर आपको मिल जाता है और आपको एक्नॉलेज नंबर मिल जाता है। एक्नॉलेज नंबर का यूज़ क्या है मैं भी आपको बता दूंगा। कंप्लेंट करने के बाद यहाँ पे जितने भी उसने ट्रांसफ़र पैसे किए थे, जैसे कि यहाँ पे आप देखो उसको उसने किसी किसी को सेवन हंड्रेड रुपीज़ ट्रांसफ़र किए थे, ठीक है, तो सेवन हंड्रेड रुपीज़ जिसमें ट्रांसफ़र हुआ था उसका भी अकाउंट फ्रीज़ कर दिया गया, ठीक है। उसकी कोई गलती नहीं है, उसने कोई स्कैम नहीं किया, उसने किसी भी तरह की कोई लीगल मनी ट्रांजैक्शन नहीं किया, उसने पी टू पी भी नहीं किया, उसको क्रिप्टो का सी भी नहीं पता, लेकिन उसके अकाउंट में वहाँ से पैसा आया जहाँ पे जिसके खिलाफ कंप्लेंट किया गया है या ठीक है, वो पैसा आया उसके अकाउंट में, तो उसका भी अकाउंट फ्रीज़ किया जाएगा। तो ऐसे ही यहाँ पे छः लोगों का अकाउंट फ्रीज़ किया गया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो किसी का तीन हज़ार किसी ने भेजा था तो उसका भी अकाउंट फ्रीज़ हो गया। उसके बाद भी और कुछ हैं चार पाँच, मतलब टोटल मेरे पास छः आए थे मैसेज, ठीक है। एक मिनट आपको दिखा देता हूँ, ये देखो इतने इतने लोग का अकाउंट यहाँ पे फ्रीज़ किया गया। ये आप ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको इसे मिल जाएगा। उसके बाद देखो अगर आपका अकाउंट फ्रीज़ होता है ना तो आप क्या करेंगे, आप अपने सबसे पहले बैंक जाओगे। बैंक जाने के बाद आप बोलोगे मेरा अकाउंट फ्रीज़ किया गया है, मुझे ऐसा ऐसा मेल आया है, या अगर आपको मेल या मैसेज नहीं भी आया तो आप उन्हें बता सकते हो कि ऐसा मेरा अकाउंट नहीं वर्क कर रहा, तो वो आपको बताएंगे कि आपका जो अकाउंट है वो साइबर क्राइम की तरफ से फ्रीज़ किया गया है। तो आप उनसे बहस नहीं कर सकते, वो आपको बिल्कुल हेल्प नहीं करेंगे, कोई एक परसेंट आपकी हेल्प नहीं की जाएगी। वो उनसे सिर्फ आप इतना बोलो कि सर मुझे आप कंप्लेंट एक्नॉलेज नंबर दे दीजिए। सो जब वो लोग आपको बैंक वाले, और हाँ बैंक वालों से ये भी आप पूछना कि कौन से स्टेट से कौन से राज्य से आपका अकाउंट फ्रीज़ किया गया है, और आप बोलना कि साथ में एक एक्नॉलेज नंबर होता है, वो एक्नॉलेज नंबर मुझे दे दीजिए, और जहाँ से फ्रीज़ किया गया है वहाँ के साइबर क्राइम या साइबर पुलिस स्टेशन का मुझे कॉन्टैक्ट नंबर दे दीजिए। तो वो आपको ये एक्नॉलेज नंबर देंगे और वहाँ के पुलिस स्टेशन का नेम देंगे, वहाँ का ज़िला का नेम आपको बताएंगे, वहाँ का जो एस एच ओ होगा, जो इंस्पेक्टर होगा, उसका नाम नंबर दिया जाएगा आपको। तो जो बंगाल का जो भी जो भी इंस्पेक्टर सर थे या जो भी एस एच ओ साहब थे, उनसे मेरी बात हुई थी, तो उन्होंने बोला कि भाई ये जो है ये आपका टायर टू पे या लेयर टू ऐसा कुछ बोलते हैं आपके उसमें जो आपको बैंक के थ्रू दिया जाएगा वो लिखा रहेगा उस पर, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि ऐसा ऐसा हुआ, ऐसा ऐसा होता रहता है अगर आपके अकाउंट में ज़्यादा पैसे नहीं है, ठीक है। जैसे कि मेरे अकाउंट में कुछ चार पाँच हज़ार रुपये थे सिर्फ, तो उन्होंने बोला अगर ज़्यादा पैसे नहीं हैं तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं, हमारी साइड से कोई लीगल एक्शन नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए ये जो बात उन्होंने सर ने बोला ना, ये ऐसा नहीं कि आपको हर हर सर ऐसे ही बोलें। कुछ हो सकता है पैसा खाने के लिए आपको बोलें, कुछ हो सकता है आपसे और उस खर्चा पानी निकलवाने के लिए कुछ ना कुछ आपको डराएं या धमकाएं, ऐसे भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं आपको अच्छे मिलते हैं या ख़राब मिलते हैं, आपके डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो दोबारा जो उन्होंने मुझे बताया वो ये बताया कि अगर आप इसको अन डीफ्रीज़ करवाना भी चाहते हैं तो आप आ सकते हैं, ठीक है। आप बंगाल आ सकते हैं, फिर मैं कुछ पेश पता नहीं क्या लगाऊंगा, फिर आपको हाई कोर्ट में जाना पड़ेगा, तो साथ में तो पता नहीं क्या क्या चीज़, ये सारी चीज़ें उन्होंने बताया था। तो ये चीज़ होती है। दूसरी चीज़ ये होती है, आप किसी किसी जान पहचान वाले लॉयर को आप हायर कर लो, ठीक है। जान पहचान जो आपका कांटेक्ट में हो। मैं बिल्कुल आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप किसी भी अननोन लॉयर को हायर करो। अगर आप किसी अननोन लॉयर को आप हाई हायर करते हैं तो आपका भाई बहुत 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 ज़्यादा लॉस हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा लॉस हो जाएगा, ठीक है। 99% आपको ऐसे लॉयर मिलेंगे जो सिर्फ आपसे पैसा निकलवाते रहेंगे, निकलवाते रहेंगे, एक्स्ट्रा डिमांड करते रहेंगे। तो बिल्कुल भी ऐसे लोगों के चक्कर में मत पड़ना। कोई जो अगर कोई आपका ख़ास या कोई नज़दीकी या जिस स्टेट में, जिस स्टेट से या जिस भी ज़िले से या शहर से आपका जो अकाउंट फ्रीज़ किया गया है, वहाँ पे अगर आपका कोई एडवोकेट, लॉयर, वकील कुछ भी होता है तो आप उनसे कॉन्टैक्ट करके अपने अकाउंट को सही करवा सकते हो, डीफ्रीज़ करवा सकते हो, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स मैं भी अपना अकाउंट डीफ्रीज़ करवा लिया हूँ, ठीक है। एक मेरा अकाउंट डीफ्रीज़ हो तो मेरा सॉरी फ्रीज़ हुआ था, वो अभी फ़िलहाल डीफ्रीज़ हो चुका है। मेरा एक जान पहचान का लॉयर था तो उससे मैंने कांटेक्ट वगैरह करवा के मेरा एक हफ्ते के अंदर जो अकाउंट है वो डीफ्रीज़ हो गया। तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है, ठीक है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती आप लोगों को। तो I hope ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई हो। मैंने सोचा आप लोग को भी अलर्ट कर दूं या जो भी मेरे साथ हुआ वो आप लोगों को भी बता दूं ताकि आप लोग भी थोड़ा सा आ, कर सकें ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो यही प्रोसेस होता है कि आप बैंक जाओ, बैंक से डिटेल मांगो जहाँ से आपका फ्रीज़ किया गया वहाँ से फिर बात करो, ये ये सारी चीज़ें होती हैं। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।